नोहेंबर से 26 नोहेंबर से जो दिल्ली मार्च करने वाले किसान है किसानों को अर्चे में लाने के लिए मोदी और शिहा कमपनी बहुत सारे तंत्र चला है रास्ते खोदे आसुग्याद छोड़े लाटी चार्ज करें बहुत सारे किसानों को लाटी चार्ज से बरबरता से हमला करके किसी के आग फूट गई ये किसान की हत्या हो गई ये हत्यारी सरकार है ये लुटेरी सरकार है किसान क्यों जा रहे हुआ पर जो किसान विरोधी ती देश को बरबाद करेगी आज ही पिछले साल में जो 6 रुपे किलो के प्याज बिकने वाला 80-80 रुपे किलो बिक रहा है जो जमा खुरी के लिए खुली छूड़ दे चुकी है बीजेपी सरकार ने ये टोटली जन विरोधी सरकार है खाली किसान विरोधी उतना ही नहीं टोटली जन विरोधी सरकार है कभी दलीतों को पर हमले करके दलीतों को अंदोलन करने के लिए मजबूर करना मुसल्मानों पर हमले करके मुसल्मानों को अंदूलन करने के लिए हमले करना अब किसानों पर हमले करके किसान के मूलभूत जो खेती है खेती उखार के किसान के पास से लेके कार्पेट कमपनी को देने का जो तंत्र मोधी सरकार चलाई है ये मोधी सरकार को छोड़ना नहीं है, बचाना नहीं है इनको, इनको तोड़ना है, बेमान सरकार है, ये बहुराष्ट्री कमपनियों को देश बेचने वाली सरकार है, ये देश भक्त नहीं है, देश पर बलातकार करने वाली बलातकारियों की सरकार है, बीजेपी ये बलातक कितनी भी ताकत लगा है देश उनके ओपर आज उलट गया है देश आज दिल्ली को कईद में ले चुका है देश का किसान कईद में ले चुका है वहां का विध्यारती मैदान में उतर चुका है वहां का युवा मैदान में उतर चुका है देश का हर चपपा चपपा आज मोध सरकार के खिलाप में गुञ्ज उठा रहा है यह मोधि सरकार का जुल्मी सरकार नहीं चलना चींद शली कर संद्र में प्रजा को लूटे किसकी सरकार है कि करपर कंपनी की सरकार नहीं चलेगी प्रजातंत्र में प्रजा को लूटे एक ऐसी सरकार है एक इसी सरकार है